नमस्कार बहुत ही ये लोगतंतर का महापरव है जैसे हम दिवाली होली मनाते हैं वैसे ही ये एक डेमोक्रेसी कहते हैं हम डेमोक्रेसी फॉर दा पीपल, आफ दा पीपल, भाई दा पीपल तो बर्चत कर मतदान होना चाहिए और मैं देख रहा हूं कि सुबा सही इस बार जो सब्सक्राइक पर बपिशुर्टिज ज्यादा है, पीसफुल हो नहीं है, पहले से बेटएंग हो नग कर भाई ज्याथा नहीं है, बहुत ज्यादा पहले है, जो पर च मोह महापर्व है, भोला रही है वहत अच्छे पूरे तरीके से चल रही है और देखते हैं अब सरकार किसकी बनती है अच्छे से काम हो रहे हैं और सब लोग बहुत उसक्षा से अपना वोट दे रहे हैं अब जो है आप तो रिजल्ट की वेट रहागी कि कौन सी सरकार आएगी अच्छा बड़ी रॉनक लगी है हर काउंट सब्सक्राइब करें और काफी अच्छी वोटिंग हुई है मेरे ख्याल से 65 से परसेंट से ज्यादा जानी चाहिए जो देश का विकास करें और भारत का राम नोशन करें मैं यह नहीं जाता कि हमें कोई फिरी की चीज मिले हम जाते हमारा भारत आगे बड़े मैं कहना रही है कर आज का महोल बहुत पच्छा रहा है और वाबा फरीद पुरीर आज़ान कलोनी से चाहिए जादा प्रसेंट परसेंट जो है जो है सोनात बारतेजी को पड़ा है और गीजी और एक दिन वो आना ही आना है कि उसे घर जाना ही जाना है मजद्धा था सहे क्यों पड़े हो चकर में कोई नहीं है बहुत लग है और काफी लोग है फप्लिक भूश है है और सबके सब कह रहे हैं कि इस पार सब्दा भारती जी आएंगे पेहां पब्लिक को जवाब देगे कि कोन आएगा नमस्कार मैं हूँ रूप सिंग उसाई और आप देख रहे हैं A.N.C. इंडिया और आज भारत की अठारवी लोकसवा के लिए छटे चरण का मतदान है यहां पर बारती जनता पार्टी की पर्तियासी है बासुरी सवराज जो की पूर्ब में जो सांसद रही है बड़ी नेता रही है बारती जनता पार्टी की सुसमा सवराज जी उनकी पूत्री है बासुरी सवराज और उनका मुकाबला यहां पर 22 ब्लोक वेस्ट पटेल नगर में यह एम सेटी का प्राइमरी स्कूल है यहां पर हूं और आज सुबह जो साथ बजे से शाम के छे बजे तक मतदान होना है तो आईए आपको यहां का पूरी पटेल नगर विदान सावाज चेतर का आखवाद एका हाल आपको तो आने क्या माहूल लग रहा है तो पूरे देश का माहल जो है वही आज नहीं दिली लोकस्वाशीट का है हमारी संसेजी छेतर की जो अपनी प्रताक्षी है बहूं सबसे लोगप्री है वीदेस मंत्री शुषमा सवराज जी की उत्री है और मैं देख रहा हूं कि जिस तर और चार सो पार का जो नारा है प्रदान दिन दर्मोदी जी का वो उसमें उनकी भी एक योगदान रहेगा और भारते जन्ता पार्टी जो इस वह इंदुस्तान की ही नहीं पुरे विशु की सबसे बड़ी राजनितिक पार्टी है और जिसने बहुत अच्छे में आच्छे रहे हैं और जो इंडिया गटबंदन का जो पीम का जो चेहरा है मली और जुन खड़के जी वह इक पीम के चैहरे में उनको देख रहा हूं क्यों इंडिया लाइंज ने उनको लगदा कि लगता है कि वह इस योग नहीं है कि जो अभी फिलाल विशु के सबसे सब अपना मतों का मद्दान करें और सबी खुश रहें अच्छा रहें और हमारे रूप्रियों को साइजी ने हमारा इंटर्विले उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद आपको शुबनाम पलवन्त सिंग आप आ रहते हैं परीद्टुरी में रहता हूं जी सर्व मैं यूपी से बिलूंग करता हूं और 14 साल से फरीद्टुरी में रहता हूं मोदी जी की जो गारंटी है वो संभव है असंभव नहीं है यहां से बिज़िपी कोई टकर नहीं दे पाएगी अंडेट परस्टुरी जो जैसे की कॉंग्रेस और पहले आप पार्टी अलग अलग दी और कॉंग्रेस के ही लोग आप में चले गे थे लेकिन वह वाक्सी उन जब उनको एक बार अपने खुद की सरकार बनती है उस सरकार में बनाने के लिए उनको 15 दिन एक महिना लग जाते हैं अपने मुखंतरी चुनने में तो फिर प्रारमंतरी चुनने में तो जैनुर सर है चली धन्यवाद हमारे साथ कोमल शर्मा है जो कि पहली बार इन्होंने बोल डाला है अभी 18 वर्स की हुई है तो भारत की मतदाता बन गई है तो क्यासा अनुभाव रहा तुमारा मेरा पहली बार कानभव कुछ इस प्रकार रहा कि मैं पहले तो वोटिंग अपना वोलिंग गून रही थी उसके बाद मुझी मिला तो बहुत लंबी कतार थी महां पे वोट डालने के लिए बहुत अच्छा लगा देखकर कि देश के लोग जागरोप हो रहे हैं वोटिंग कर दो कि लोग जो की वोटिंग की प्रकरिया कर रहे थे और उसके बाद पिर मैं गई बुझे पता भी था कि किस प्रकार पहली बार वोट डाला जाए मैं पूंचा भी उन से और फिर उसके बार मैंने अपना वोट डाला और मैं बाहरा रही बहुत अच्छा मेरा तिस ब्लॉक है ये पटेल नगर वेश्ट पटेल नगर का और यहां पर इस वक्त वाट 86 की निगम पारसदा और वर्तमान में दिली की मेर शेली अबराय यहां पर मुझूद है और भारती जंता पार्टी के तमाम पदाधिकारी जिला करोल बाग के अध्यक्स सुनिल ककड यह हो रहा है क्या पोजिशन समझते हैं क्या कहना चाहेंगे लोगों में जो इतना हुसा है यह मोदी जी के प्रति उनका टूट प्रेम परकर गर्मी की सर्दी की दूप की बिगयर प्रवा कि हुए दोदो घंटे लाइन में लगके मोदी जी के लिए और रामंदिर के लिए वोट दे रहा है कितना प्रसंट मतान होने क्या सब्सक्राइब कम से कम 55 प्रसंट से उपर बंदान जाए तीन बे तक 45 प्रसंट वोट था दिली में तीन गंटे और पड़े हैं और आज वोट जो चुनाव आयोग इसको पड़ने देगा जो आदमी लाइन में लगे उसको बॉट ढलना पड़ेगा और जहां कई जगा मशीने घंटा-घंटा-टेटा-डेटा गंटा कराब रही है उतना टाइम हमिलेगा क्योंकि अभी भी जो लाइने लगी है और उसके बाद और लाइन देखे लोग देश के लिए वोट कर रहे हैं और मोदी जी को वोट कर रहे हैं ऐसा समा कहीं देखने को नहीं मिलेगा काड़िमी में दोपाल को लाइने टूट नहीं देखे लुट कर रहे हैं अब लाज पिश्था आठ बाज तक के जो लोग गंटे फालतू दिये जाएं ताकि लोग वोटिंग कर सकें और पूर्ण भूमत से मोधी जी पूरे बार्थ वर्षे में सरकार बनाने जा रहे हैं उसमें कोई दो राही नहीं है यह अपने चार से राष्ट हिद का चुनाव है और हमारे जिला दक्सी पर हमारे वीज में पू मोधी जी को पहली आर्दिक सुप्राम नहीं देता हूं और सुस्री सुराज जी को अगरिम बदाए देता हूं कि वो कम से कम 500-600 बुटों से वीजे होंगे बहुत-बहुत धन्यबाद आपका चनल हमारे वीज में आता है मुश्किल लिए आपको भूत-बहुत धन्यबाद चुनाव किसी का नहीं है हमारे देश को चुनाव है अजर्मिया मोधी जी का चुनाव है जोने भारत देश का जंडा पूरे फिश में लगा है लोग परो के हाच के दिवस में बहुत अच्छा माहूल बना हुआ है देखा जा रहा है देख सकते हैं बहुत उस्सा है लोगों में आज के चुनाव को लेकर क्योंकि यह चुनाव सिर्फ एक चुनाव नहीं है देश के ने तो कुछ चुनने का दिवस है और जिस तरह से लोगों का उस्सा देखा जा रहा है पिसली बार से मुझे जैसा लग रहा है कि बोटिंग ज्यादा हुए बहुत अच्छी बात है लोगों में जाग रुकता आई हैं अभी बहुत तक रह गया है और अभी आते जा रहे हैं हमारे साथ भारत विकास परिस्द के मोनु गोयर जी है जो भारत विकास परिस्द पटेल नगर ही नहीं बलकि पूरे दुनिया में अपना एक एहम इस्थान रखती है बहुत स्वागत है सर बोट डाल का है बड़ी खुशी दिख रही है चेहरे पर नमस्कार बहुत ये लोगतंतर का महापरव है जैसे हम दिवाली होली मनाते हैं वैसे ही एक डेमोक्रेसी कहते हैं डेमोक्रेसी फॉर दपीपल ऑफ दपीपल बाइदा पीपल तो बर्चरत कर मतदान होना चाहिए और मैं देख रहा हूं कि सुबा सही इस बार जोश है दिल बहुत स्वागत है हमारे चैनल में नमस्कार सर आज के चुनाओ को लेकर चुनाओ का जो महापरव है बहुत अच्छे से अच्छे से चल रहा है सुबह से वोटिंग यहां पर हमारे इलाके में बड़ी शांति पूरोज तरीके से चल रही है और देखते हैं आप सरकार किसक नमस्कार सर आज को सरकार उसी की बननी चाहिए जो लोगों के साथ में ना की धरम और जाती के साथ अच्छे से नमस्कार सर में अपना वोट एक सही पालिटी को चुनके दिया है जो देश का विकास करें और भारत का राम नोशन करें हम चाहते हैं हमारा भारत आगे-बढ़े ऑर भारत कर दिया मार अीशने हमी बहु gidblock और घेए welche सबसे कि अप ठुछ के चख्कर में बत रो फिरी के चक्कर गर देश कंगा लोना है। हमारा आर्मी पहुंत हुते हैं। और इस वक्त हम पहूँंच चुके हैं प्रेम नगर रेल्वे स्टिशन के ठीक सामने यहां पर यहां पर यह मेटकर पार्कः बलजीत नगर का और यहां पर यह बूट यह टेबल लगी है करते हैं और यहां तो ब्तहों करता है और यहां सामने भारतियृजंता पार्टी के अधिकारी है जो कि यहां मोर्चा संबाले में उनके साथ विश्णु देव जी राजेश जी आदव जी है मैडम नमस्कार बहुत स्वागत है थो सब्धम हो ने जो चरण का साथ है देखे मारे बाइचारा आए बाइचारा तो यही कह रहा है हम भी मोदी जी के साथ है इसे बड़ी खुशी की क्या बात होगी मेरा बाइचारा सब हम बैंड भाई मिलके सुबह से यहां इतरी गर्मी मटटे होए है जब तक शाम 6 बजे तक जब हमारी पॉलिंग पूर जाज श्री राम जैसा कि आपको मालूम है कि आज चुनाव का दिन है और सभी हमारे कारेकरता और राष्ट वक्त सभी बोट देने के लिए निकले हैं और अपने अपने गरों से निकल कर बोट श्री राम की चरणों में जा रहा है और ऐसा लग रहा है कि पुरा भारत भग प्रधान मंत्री तो देश का विकास होगा हमारे बच्चों का बभीष्य बनेगा इस सूच के हम सभी लोग बोट कर रहे हैं और सभी लोग बोट करने जा रहे हैं सभी का मैं देशे अभार वेक्त करता हूं आज के इस पावन दिवस के लिए कि सभी ने आज सिरी राम के च बोटिंग का अच्छा माओल है और पपलिक बचल के बोट दे रही है और हिंदी तुवात पे चल रहा है वोटिंग और अच्छा मोला बोल वाट तो आप देख सकते हैं किस तरह से उत्साह से भरपूर ये पार्तिजन तप्पार्ण का अच्छा मेरा आपके चैनल को नमस्कार मैं आपके दर्सकों को हार्दी सुकामना देता हूं आज के परविकी और आप लोगों को जैसे मैंने विए आपको बता रहा हूं मैं जैसे उठा सबसे पहले मैं सुबह बोट डालने के लिए निकला तो में देखा आम आजो पार को चुनाब आयों का उलंधन कर देखा इतना शुणाब के दर्वान जो रेलेक्शन से दो दिन पहले सारे के परचाट बंद हो जाते है को चुनाब चिन नहीं दिखना चाहिए कोई चीज नहीं होनी चाहिए उंके परचे रोड़ों पर गिरा रखे उसके फे बेस पर तो यह सब बारती जंता पार्टी के समर्तक थे और आप पार्टी के जो कारे करता है इनसे भी मिल लेते और नमस्कार मेडम बहुत स्वागल दे आज जो आप सुबे से बैठी हुई है याप और आप पार्टी के समर्तन में तो क्या माहौल लग रहा है क्या कहना चाहिए और काफी लोग हैं पब्लिक है खुश है और सब के स अब कह रहे हैं कि इस पर सोमनात भारतीजी आएंगे तो हम पब्लिक के साथ पब्लिक को जब आप देखी कि कोन आएगा तो आपके साथ ही जो टेवल पर बैटें तो चारसो पार का नारा लगा रहें वो पब्लिक बताएगी कि 400 पार है या क्या होगा पब्लिक के हात में पब्लिक से आगे कुछ नहीं है अपना परिशे दो सबसे पहले दो यह मेरा नाम नितिन सोन कर रहा है अभी में मंदल में युवा मोचा में अध्रक्षा कर रहा हूं तो आज जो छटे चरण का मतान हो रहा है जिसको देख करके जा लगता है क्या कहना चाहोगे चैनल के मा आप इधर बी देख सकते होुदर का भी नजाररे देख सकते हो सुबह से लेकर अभी तक आम आजमे के सारे बूत खाली पड़े आगा है जितने भी बलजीट मगर पटेल नंगर और मैं अभी वहीं से घुमता हूँ आ रहा हूँ सारे एक एक बूत खाली पड़े है बलजीत नगर की जनता पटेल नगर की जनता नई दिल्ली की जनता ने ठान लिया है बैन बासुरी सवराज जी को भव्वे वोटों से जीत दिलवाई लिए और इस वक्त हम पहुंचे हैं बलजीत नगर यह मा दुर्गेश्वरी देवी मंदिर का इस्थान है और यहाँ पर एक टेबल लगी है सामने सरदार सुकदेव सिंग धुन्ना जी है तो आए इनसे मिलते हैं और यह यहाँ पर आने वाले मतदाताओं को जो है उनकी सुविदा के लिए उनको उनका भूत बताते हुए यहाँ पर नमस्कार सर क्या हाल है बहुत स्वागत है हमारे चैनल में और कैसा मतदान चल रहा है कुछ बताएं दर्श्ट को बहुत बढ़ी है चाली प्रसंट हो गया है और आप तो लोग चैनल निकलने शुरू है दूंकरने कारने बैड़ के दे आप चलू होगे कि दुपारा और का अज अग्यान को कि इतना उपशा है धाल निकले में कि दो हैं पुराने काम उनका सामने मेंड सरा रहा है लोगों की इमादन से बाई देखो यहां पे तो जाड़ू चल रही है सरे आम जाड़ू चल रही है क्योंकि बीजेभी के राज आपने देखा पिछले दस सालों से मिलाक्सी लेखी थी बिलकुत दिखी नहीं वह लेखी ऐसी थी वह दिखी नहीं है आप जाड़ू वाले हमारे अरविंद और इन्शाला चाहा बगवान ने चाहा तो वह इस बार साथ में से साथ सिटे लेके एक नया इधियास कायम करेंगे हैं दिली के अंतर तो आएए एक सामने जो है प्रियंका बैठी है जो कि अभी 18 वर्स की हुई है और इन्होंने पहला बोट डाला तो कैसा अनुभवरा आ हमेशा जो और जो अगले साल अगले एलेक्शन में जो नए जो आएंगे वोटर्स उनके लिए क्या कहना चाहिए किस तरह का महुत है हर इंसान को वोट डालना चाहिए अपना सरकार आगे बढ़नी चाहिए मेरा फर्स टाइम था मुझे अच्छा लगा यह यहां पर भारत किस तरह का महुले सर क्या लग रहा है यहां पर महुल बहुत अच्छा लग रहा है बीजेभी का आना निच्चित है इस तरह से आज भी वोटिंग चल रही है तो अभी तक 50% वोटिंग हो चुकी है अब आशा करते हैं कि बढ़के यह 80-90% वोटिंग होगी कोशिश है जिसर नमस्कार जी नमस्कार जी बोलिए परसेंट ही तो 50 और 60 के भीच में रहेगी तो मद्दाताओं को देखते वे क्या रुजान लग रहा है मद्दात पर रुजान तो अपने पक्ष में है जी रुजान तो पूरी दिली में एक जासर रुजान है जी पहले और भीचे आपके अनुसारा आपकर जाएंगे तो हैंगी किल झुना इन इनका पर मिला पिछान फेर्ट किया करेंगे ऑच्छ्व हैं आप कुछ कहेंगे बहुत बढ़िया चल रहा है बहुत बढ़िया बोटिंग चल रही है क्या लग रहा है चार सो से कितना उपर जाएगे दस बारा सीट अपर आराम से निखलेंगे आराम से चलिए नमस्कार कुछ कहना जाएंगे आज के एलेक्शन को लेगर के नहीं ब्याद थैंकि तो काफी लेट निखलें आप सुपे से गर्मी के बज़े से लेट आये क्या करे आपको यह सुविदाय दे पाएगा क्या लग चैनलेंगे और क्या देंगे एक एक दुक्की बात है जो बॉट काई रॉट बॉट रहा है और बॉट नहीं है वह इसकार शेकर लिए और नहीं आप नहीं है सबसे पहले अपना नाम बताओ तो आप यहां पे जो चुनाव का महौन देख रहे हैं घूम रहे हैं अपने पेरेंट्स के साथ कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है तो बोट डालोगे आप तो इंतिजार है एटीन के बाद तो इंतिजार कर रहे हैं अपने एटीन का होने का है नमसकार जी अपने एक रेजिदेंस यहीं कि यहां सुपनाम आपका गगन खन्या जी तो कैसा महोल लग रहा है अच्छा लग रहा है इस पर स्क्राइब ज्यादा है पीसफुल हो रहा है पहली बार पटेलनगर में इस तरह का पहली बहुत जाला पहली बारी जो बेखार के लोग गूम रहे थे मुझ बरी नहीं है अच्छा हो रहा इस परी पुरा अच्छा लग रहा है और मैं आधनी एए एलेक्शन कमीशन राष्टी एलेक्शन कमीशन का मैं मैं आधर करता हूं कि जिन्होंने इतने सोचारू रूप से इतनी घर्मी होने के बाउजितने सोचारू रूप से इतने बड़े दुनिया के लोग तंत्र का जो एक इतना बड़ा पर्व है चुनाओं का उसको इतनी संपंता से संपूर कराए जा रहा है अब करी करी चार-पांच बजने वाले हैं एक गंटा सवा गंटा के आसपास रह गया लेकर मुझे अच्छा लगता है और मैं पत्रकार मौदे में आपके चैनल का भी आपका भी जो एंसी इंडिया मैं इसका भी धन्यवाद करता हूं कि आप दूर दूर तक जो कलस्टर के एरिये में जो किसी प्रकार की अपराद के खिलाब या जो लोग अपरादी इतरे से जो खबरें हैं उनको आप प्रसारित करते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता है मैं आपको धन्यवा देता हूं और वाक्य में आज की जो परो को देखते हुए लगता है कि देश और दुनिया में एक जो बत्लाव की जो ह Alrighty जो बत्लाव की एक लेयर घो मेंघाई के जो ब्स टा चाहर के और जो एकर किया कि आपर मैर के किलाभ एक जो लोगोंच अबड़ी गर्मी के बखंडर बीच पोल कर रहे हैं धन्यवादिया इंडिया क्या माहूल है क्या आज के जुनाओ कि अपील करूंगा जो शक्स आपने बच्चों की जूटी किसम खाकर और अपने गुरू को दोखा देकर जो सत्ता में आया है अपनी अकल लड़ाएं और कमल का बटन दबाएं और बाजबाएं देकर आपका मालूम है कि इन्होंने 2013 में थ्री विलर्स के पीछे बड़े-बड़े मेहनत लगे हुए थे एक तरफ लिखा हुआ था इमांदार एक तरफ लिखा हुए था बेइमान कांग्रेस बेअमान पार्टी और रामादी पार्टी इमांदर पार्टी को लोगों से पिल की जारी थी कि आप किसको बोड देंगे इमानदार के साथ जाएंगे जब बेइमान के साथ जाएंगे तो दिली के जंता ने विदान सवा चुनाम में 70 में 67 सीटे दे कर इनको वीजे बनाया और ये बताया कि हम एक इमानदार नेता के साथ जाएंगे लेकिन अब यही इमानदर नेता जो है यह बेमान कांग्रेस की गोत में बैठ रहे हैं गिली के अंदर आमाभी पार्टी और कांग्रेस दोनों मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं और दोनों एक दूसरे की तारिफ के फुल बांद रहे हैं और यही दो पार्टी हैं पंजाब के अंदर एक दूसरे को पानी की पी कर कोस रहे हैं तो यह जंता देख रही है कि किस तरह दिली की जंता के साथ यह ठगी की जा रही है ये आमावी पार्टी ऐसी पार्टी है जिसके दिली और पंजाब में आदिय से ज़्यादा विदायकों पर अपरादिक मामले दर्जे हैं तीन इनके बड़े मंत्री जेल में हैं फुक्ता सबूत होने के कारण उनकों जमान तक नहीं हुए पीश इनके नेता जेल की हवा खा चुके हैं 38 ऐसे विदायक हैं जिन पर सो से ज़्यादा मामले लोका युक में धर्जे हैं नहीं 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 अब डाला किसको डाला बता लो है ओवेसली बीजीप को डालेंगे और किसको डालेंगे उनके बिना तुम सोच भी नहीं सकते सब्सक्राइबा फरीदपुरी का सामने वाटर टेंक है इसे 22 26 और 25 ब्लॉक वेस्ट पर्टल नगर का चोग भी कहते हैं और हमेशा से यहां पर मतदान के समय में जो हर पार्टी का जो है यहां पर टेबल लगता है मतदाताओं की सुविदा के लिए और इस वक्ते सामने आ यहां पर मोजूद है टेबल पर तो आए इनसे कुछ जानने की कोशिश करते हैं यहां पर यह पवन शुक्ला है जो कि मंडल में पदादिकारी हैं बहुत स्वागत है पूरी टीम का और आज सुबह से आप यहां लगे हुए हैं किस तरह का महौल नजर आ रहा है इस पर दूसरे के फिर्श में हैं वो तो कह रहे हैं कि केजरिवाल के नाम को बोट पड़ेगा जो दिल्ली सरकार के काम हैं जो उनको पड़ेगा यहां पर सारे के सारे जो हैं जितने भी तारू की दुगान खोलने वाली एक पार्टी है जिसने अपना पूरा ध्यान इस पर ल जो कनहिया कुमार जैसे प्रत्याशी उतारते हैं जो भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाल्ला नारे लगवाने का समर्षान करते हैं है और कुछ कहना जाएंगे निमान की बात हमारे सस्वी प्रधान मंतरी बने और चार्सो पार का नाराज दिया उसको पूर करें और में हमारे लिए समी सुराज जी मारेंस तो उसी और अप की बार 400 आपकी बार 400 और को आपकी बार 400 पार और देख सकते हैं कि बारती जन्ता पार्टी की जो व्रकस हैं अपर किस तरह का पार्टी के जो टेबल से वावर भी जाकर के जाने के कोशिश करेंगे चार सो पार पूरा यकीन पूरा चार सो पार और अगर कारवा कहीं रुट गया है तो नहीं चार सो पार वो समझावता करने का सवधा नहीं है मैंने इंसे पूछा कि मेरे नंबर से करके बात करें चिला रहारे मेरे पर यहां बात मेरी शुलो मिस्ते ना सई होती है कोई बात नहीं है खुश है और यहां पर खुब बढ़िया हुआ है तो यह थे बारते जंता पार्टी के उत्साहित वर्कर और आगे चलते हैं यहां पर यहां के जो छेत्रे निवासी भी हैं आपर और आए इनसे भी जानते हैं नमस्कार बहुत स्वागत है क्या माहूल लग रहा है क्या करा किया इन्होंने 10 साल में करा किया 10 साल में खाली हिंदू-बुसल्वान जोर के क्या गिया आपने देखने किया आप देखने किया आप देखने किया आप कुछ भी बोल दो हुआ जाके मैं यह कर रहा हूं किसको पता समाचारों के मात्रम से समाचार किसकी है सारी चैनेली उनकी है पिच्चे पड़ी हुई है और इंडिया की सरकार है जब पता लगेगा कि नहीं ने क्या करना है पुराणी ने क्या किया अब जो बोला जाता है दिखाया जाता हो सब्सक्राइब आनी चीजिए में को यूप को देना चाहिए बदलाओ चाहते हैं जी पूरी बहुमत से जाते हैं बदलाओ अपकी बार फिर मोधी सरकार ही आनी चाहिए देश में शराफ गोटाला करा इतने बड़ी बड़ी हैं सब कुछ खा गए देश को बेच बेच के खा रहे हैं सेंट्रल में सेंट्रल में बहुत बड़ी आप काम चल रहा है राम मंदिर बना कि अगर सनातनी हैं और हिंदू है तो भारत माता को ही पोड़ देंगे आप कितने अपने मंदिर पर पूजा करते हो कितने वह करते हो श्राप बारू आज से चल रही है जूर से चल रही है माद मंदरा तो बहुआन भी पीते थे पर यह सच्चा ही है हम तो केजिरीवाल को चीतारा चारे अपकी बॉर्टी वार्टी है कि अपकी बॉर्ट वार्टी है है कि वुलके एक अकेले के पीछे पड़ी है इसका मतलब यहीं है जितनी 27 पार्टिया है और 27 प्रधानमंत्री कैंडिडेट है आपके बाद दम है 400 सीट जीतो लेकिन बता दो कौन प्रधानमंत्री कैंडिडेट है जो भी सरकार आए पहुमत से आए जिसका पहुमत उसी के पास नाकिये तो सरकार है हमारे देश जब ही सुदरेगा जब मोदी जी इस्तफा देंगे आप लोग कहते हो मोदी ने बहुत काम करा मनीपूर में इंगी पूरी बहुमें से सरकारती नंगी ओरतों को घुमाया गया वो टीवी पे दिखाया गया आप अपनी बहनों को नंगी घुमाना चाहते हो और यह देख सकते कि किस तरह से जो आपस में किस तरह से बाद विवाद पर आ गए तो आये चलते हैं यहां आगे भी जो यहां बाबा फरीद पुरी छेतर से आप पार्टी का इंडिया एलाइन से उनके लोग यहां बैटे हैं अच्छा इंका ले हैं यह बंद पूर्प अच्छा अपका शुब नाम परिचे और आज के बाहूल को लेकर क्या कहना चाहेंगे आमादी पार्टी जीते ही और आमाद में ने जो काम किया है जो बीजेपी ने कुछ भी नहीं किया दस साल में क्या किया है कुछ भी नहीं किया तो फिर हम इनको क्यों दें केजिनवाल जी ने जो काम किया है वो कोई भी सरकार नहीं कर सकते कि तब भी भी नहीं कर सकते जो इन्हों ने इतना अच्छा काम किया और हम चाहते हैं कि सरकार हमारी आमादु पार्टी की भी आनी चाहिए वीजेपी भी नहीं कि ताना साथ वो इस ट्रम इसला गमंड हो गया है किसी को नहीं देख रहा है सब मनीश्टर को किसी इसके सामने किड़े मकुड़े समर्ण करें सब को उतने तो मेरे और मेरी विचार यहीं है कि इस बार चेंजिंग आनी चाहिए क्योंकि चेंजिंग इसलिए जलूरी है तो आगे काम कोई नहीं हो रहा है जो आज के टाइमें नजर नहीं आ रहा है जब जिसे सरकार बदलेगी तो यह सारा बरस्टाचार साथ ने आएगा तो कि कई चीज़ें आती है बाग की ज्यादा ना कहते हूं कि यहां के युवार नेता है आप पार्टी से पदाधी का रहे हैं क्या कहने सब्सक्राइब मैं यही कहना चाहूं हुआ कि आज पहले आपकी चनल का बहुत बहुत दन्यवाद करता हूं जो आपने हमारे छेत्र के जो भी मतलब मद्दाता है आपने सब को कवर किया सारे मतलब निताओं को इधर बीजेपी के बैठे में इधर आम आधी बाटी इंजा एलाइन्स के ल जादा मत्दान करें और दूसरी बात मैं कहना चाहूंगा इस बार इंडिया एलाइंस जीतरी है सरकार बनाने जा रही है और सभी दिल्ली की जित्री महिलाएं सबको दिल्ली के प्रियमुक्यमंत्री दिल्ली के लाडले अर्विंद के जिरिवाल जी ने हर महीने हजार में देने का बादा किया है जो अब देख सकते हैं हमारी इसमें पंपलिट में भी लिखा हुआ है और दिल्ली सरकार अपने जो भी मतलब वादा जंता से करती है सबको पूरा करते हैं चाहें स्वताल के अंदर मुफ्त एलाज की बात हो हर चीज जो भज़ा करती है उसको पूराँ करती है और मैं बात करूँआ तरश्ट जनता पार्टी के जू ठेये वादेकरने वाले जो जिन से सन्विधान भी हमारा खत्रे में है जो सन्विधान को बदलने की बात करते हैं देश के प्रदान मंतरी मैं इनके बारे में कहना चाहूँआ इनको बेहसाब बयान देते हैं अभी आपने सुना होगा मीडिया के अंदर इनोंने बोला कि जिस दिन अगर इंडिया कटबंदन जीत जाती है तो आप लोगों की कॉंग्रेस वाले इंडिया कटबंदन वाले आप लोग की रोडों को खोद देंगे आप लोग की बिजली कार की तारे कार देंगे आप लोग का मंगल सुत्र छीन लेंगे प्रदानमंतरी को एसा बयान देना क्या सोबा देता है ऐसे बयाने प्रदानमंतरी को नहीं देना चाहिए उनwn की जो हार की जला के ओदिख रही आ और इस बार इनकी इस देश से बिदाई होने जा रही है जो कहते हैं जोला उठाके चल देंगे इस बार इनके जाने का समया चुका है खाली आदे खाली आज जाएंगे लोग कुछ इसको जो फुर्दंग के रूप में देखते हैं खास तो पर भाजपा वाले बिल्कुल गलत है मेरा मानना यह है कि यह बदलाओ का चुनाओ हो रहा है दिल्ली के साथ सीटे हैं वैसे तो कहना ही है कि साथ में साथ बार बीजेपी हार रही है बट मेरे अपनी परसनल गड़ित में तीन सीटे एक सोमनाथ भारती जीत रहे हैं दूसरे महावल मिस्रा जीत रहे हैं और तीसरे करहिया कुमार तीन सीटे हमारे बदलाओं में एक दम आ रही है बहुत यद्शा चुनाओ गया है हम लोगों को आपके भाई चारा बनाया रखना चाहिए और हर पार्टी चाहती हमारी पार्टी जीव कर गया है हमें उसके लिए काम करना चाहिए बस बाकी धन्यवाद बहुत बढ़िया का आपने तुस्टाने तारे बास केजरी वाल सरक यदि परसेंट जो है जो है वोत जुए ब्सकारट बाढ़ा है क्योंकि राममंदीर इसक कोई मुद्व नहीं है तुम्हानर को भाई तुभाण के मुद्वे पे जो है आप वोट लिजे ना आपने काम कुछ किया ऐनी पांस साल दुस्ताल होगा बुरा हाल ओर पराहनी तक तो बताओ उने कैसे के सकते हैं कि वो जीतेंगे यहां से सुमनात भारती बहुत बारी महभूंत से जीत रहें और पूरे इंडुस्तान से जीत रहे हैं इंडिया कट बंदन का सब्सक्राइब और हमारी आडवलू ने आज पूरा मिल करके काम किया पूरी पूरे लाके की तो यह भार-बार कह रहे हैं कि अपनी बार 400 लेकिन लगता है इनको आपकी बार दिखाई दे रहा है कि के जीवाल जी इन पे सब पे भारी पड़ रहे हैं क्योंकि वह चाए जेल में बंद होकर बीजे इन पे बारी है क्योंकि इनको सपने में यादा आते हैं अबट जानाई जाना पूख़ी कैसे बुरूआ करते नहीं चलेगी चाहिए वो कुछ भी करें जो अपनी ताना से चला रखे वो चलेगी नहीं अधी गडिन उन्हों से बहुत अच्छा काम किया है हर जगे उन्हों ने अच्छा काम किया है इसलिए की काम किया जाप कोई भी कहीं भी निकास नहीं किया आप कुछ पर है कि वह चाहि बेशते बेशते सरकार चलाने लग गए तुमको डर है कि उनकी सरकार चिंजाएगी तो बापस केतली लेकर चाहे ना बेचने लग जाए जो कि जाने माने अभी नेता हैं बॉलीवुड में तमाम फिल्में इनके आपने देखी होंगी तो सबसे पहले तो बहुत स्वागत है हमारे चैनल में जाने आएं और कैसा यहां का महूल है बोट डालने कि पड़िये और काफी अच्छी वोटिंग हुई यह मेरे ख्याल से 65 से परसेंट से ज्यादा जानी चाहिए चुनाव आयोग ने इसके लिए काफी महनत करिये और चुनाव आयोग ने तो इसको एक महापर्व के रूप में भी मनाया अभी पिछले दिनों और लगातार जो है मद्दाताओं को रुजाने के लिए उनको करिए मैं यकीनन बता रहा हूं पिछले चुनाव भी देखें ऐसी रोनक नहीं देखी जहां देखो लाइन के लाइन लगी पड़ी है और कुछ लोग तो वोट डालने से रहा भी गए हो सकता है वो टाइम के इसाफ से लेट हो गए हो बहुत अशा करिए यह आप सामने दे जो सीमा थी से फिच्छे बज़े तक चुनाव होना है तो उसके साथ इच्छे बज़ते यहां पर यह गेट बंद कर दिए गए हैं इसी तरह, पूरी दिल्ली में पूरे भारत में जहां कहीं बहुत बंद कर दिए गए होंगे और इसके बाद जो अब तक जो अंदर जा च चेतर के निवासी भी हैं और आज पॉलिंग एजेंट के लिग में आपके हम कौन सी पार्टी की तरफ से हम दोना ही बल्कि पॉलिंग एजेंट मैं और मेरी धरम बतनी रमा चौपडा जी और सबसे बड़ी जो बात हमें अच्छी लगी कि बहुत ही शांती पूरत तरीके से आज का इलेक्शन रहा कोई लड़ाई जड़ाई बहुत प्यार मुंबस से फेजिज में रहा और हमारे याज पूल में 67 परसेंट वूटिंग हुई और इस पूरी रिपोर्ट को देखने के बाद आपके क्या है सुजाओ क्या है विचार ये पूरा जो है चुनाओ आपको क्या लगता है किसके पक्ष में है किसकी सरकार बनेने वाली है जो भी आपके सुजाओ हो विचार हो हमारे साथ जरूर साजा कीजेगा इसी के साथ मै अपने केमरामेन विशाल पांचाल के साथ आप सभी सानुमती चाहूंगा जद मिलूगा तब तक आप अपना बहुत क्याल रखेगा और यह आप देख सकते हैं कि जो चुनाव आयोक के और से जो डूटी पर यह बसे लगी हुई है इसी के दुआरा है जो है आभी इवियम ज कमा होती है वह आप चले चली जाएंगी तो नमस्कार धन्यवाद